हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं इस वक्त CRP और BRP की पोस्टें निकली हुई हैं। हर पोस्ट में कंप्यूटर कंपलसरी मांगा गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे BRP हिंदी की पोस्टें हैं, BRP इंग्लिश की पोस्ट है, इसमें भी कंप्यूटर मांगा हुआ है। BRP मैथ्स है तो यहाँ पे भी कंप्यूटर मांगा हुआ है। तो हर पोस्ट के लिए यहाँ पे कंप्यूटर कंपलसरी रखा गया है। तो मेरे बहुत सारे व्यूअर्स हैं जो कंफ्यूज में हैं कि कंप्यूटर का कौन सा डिप्लोमा यहाँ पे लगाया जाए। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि BRP और CRP की पोस्ट के लिए आप कौन सा कंप्यूटर डिप्लोमा यहाँ पे लगा सकते हैं। तो बने रहिए वीडियो के लास्ट तक। अगर आपके पास इनमें से कोई भी एक डिप्लोमा या सर्टिफिकेट है तो आप BRP और CRP के पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले आप देखिए यहाँ पे दिया है डीसीए। डीसीए का फुल फॉर्म है डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन। अगर आपके पास ये सर्टिफिकेट है आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है ADCA। ADCA मतलब advance diploma in computer application. ADFA advance diploma in financial accounting. उसके बाद है A level ASAP additional skill acquisition programme. O level और इक्विवेलेंट, अगर आपके पास ओ लेवल का है तो आप यहाँ पे ओ लेवल का भी लगा सकते हैं। कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट, अगर आपके पास ट्रिपल सी है तो वो भी आप लगा सकते हैं। बाकी यहाँ पे बी और सी लेवल भी दिया है, अगर आपके पास ये सर्टिफिकेट है तो आप BRP और CRP के लिए अप्लाई कर सकते हैं। I hope कि फ्रेंड्स आपको इस वीडियो में समझ में आ गया होगा कि BRP और CRP के लिए कौन-कौन से कंप्यूटर डिप्लोमा और सर्टिफिकेट आप लगा सकते हैं। अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, उसका रिप्लाई मैं आपको 24 आवर्स के अंदर दे दूंगा। Thanks for watching.